आप सभी साधक और साधिका बहन को मेरा साधर प्रणाम सुईकार हो आज मैं एक ऐसे चमतकारी अपसरा की साधना लेकर आया हूँ जिसे करने मात्र से आप अपने जीवन को बदल सकते हो रोडपती भी करोडपती होगा गरीब अमीर होगा जो जिसके पास पैसा नहीं है वो करोडपती हो जाएगा इतनी ये चमतकारी अपसरा आपके हर एक ख्वाईस हर एक मुराद चुटकी बजाते ही पूरी कर देती है ये चमतकारी अपसरा आपके पलक जबकाने से पहले करोडपती आपको बना देगी और ये साधना कोई भी सिद्ध कर सकता है चाहा हो नया साधक हो पुराना साधक हो इस्तरी हो पुरुस हो नर हो नारी हो किनर हो किनर हो किनरी हो छोटा बच्चा भी इस चमतकारी अपसरा का नाम है रोहिनी अपसरा और यह अपसरा सिर्फ 108 बार मंत्र बोलते ही आपके समक्ष खरी हो जाती है मैं आपके समक्ष वही साधना लेकर आता हूँ जो कि मैंने किया होता है या तो मेरे गुप्त सक्तियों द्वारा मुझे प्राप्त होता है मैं कोई भी आडम पाखंट किताबी ग्यान लेकर नहीं आता हूँ ना ही मैं किसी का समय वेर्थ करता हूँ मेरी मुझे निकली वाणी पत्तर पे लिखी हुई लकीर है जो कि 1,1,1% सत्यता का परमान देती ही देती है और साधना सिद्ध होगा ही होगा और यह चमतकारी अपसरा क्या क्या कर सकती है वो ध्यान से सुनिए यह पहले कोई भी पैसा से भरा गो डाउन हो कहीं भी पैसा से भरा गो डाउन अगर है आपके पलक जपकते ही एक जगह से दूसरे जगह वोग कर देगी आपको पैसे की जरूरत है बस आप इस चमतकारी अपसरा को बोल कर देखिए आपके पलक जपकते ही उतना पैसा आपके समक्ष रखा हुआ मिलेगा कोई फाइल पर उच अधिकारी का सिगनेचर चाहिए या कोई फाइल एक जगा से दूसरा जगा करना है या कोई इनपोर्टेंट चीज है या इनपोर्टेंट फाइल है या इनपोर्टेंट कोई सामान है जिसे एक जगा से दूसरी जगा करना है आपके पलक जपकते आपके चुटकी बेजाते या चमतकारी अपसरा कर देती है यह मारन, मोहन, उचाटन, वसीकरण, अस्तंबन, बिद्दिवसन, सांती करम सट करम में सट करम करती है यह अपसरा और इसका वसीकरण का कोई तोर ही नहीं है क्योंकि एक बार इसको अगर वसीकरण के लिए चला दिया तो आपके पलक जपकते ही सामने वाला आपके वस में होगा यह शेयर मार्केट के बारे में बताती है कौन सा सेयर उपर जाने वाला है, कौन सा सेयर नीचे आने वाला है यह लोटरी के बारे में बताती है यह लोटरी में International और National दोनों ही लोटरी का नमбर बताती है और 1,1,1 परसंट इसका लोटरी का नमбर खुलता ही खुलता है यह सटे के बारें बताती है सटे में गली, दिशावर, गाजियावाद, फरीदावाद, मेन मुंबई, कल्यान, राजदानी, मिलन, मिलन नैट इन सबी का नमबर बताती है और एक लाख एक परसंट यह नमबर खुलता ही खुलता है उसके बाद में यह जमीन के नीचे जो गरा हुआ धन होता है और गुप्त धन होता है उसका यह सटीक जानकारी एक लाख एक परसंट देती है कोई मेरा भाई या बहन जो कि जमीन के नीचे का कार करता है उसके लिए तो यह अपसरा वर्दान सुरूप है यह एक लाग एक परसेंट आपको बता देती कि कहां पर गरा हुआ धन है कैसे निकालना है विधी क्या है उसको कैसे क्या करना है सारा कुछ यह बता देती है उसके बाद में यह आपको गुप्त से गुप्त औसदी के बारे में बताएगी जो कि चुटकी बजाते आपका बीमारी खतम हो जाएगा यह आपको भूत भविस बर्तमान तीनो काल की खबर लाकर देगी कौन इंसान आने वाला है किसलिए आने वाला है उसके जेब में कितने पैसे हैं पैसे का नंबर क्या है वो क्या चाहता है सामने वाले का history, geography, biology सब कुछ आपके समग्चे रख देती है उसके बाद में यह आपको गुप्त से गुप्त अपसराओ की साधनाय सिद्ध करवाती है यह अपसरा का तो गुप्त से गुप्त साधना सिद्ध करवाएगी और आप गर आपको कोई दूसरा कोई साधना करना है तो वो भी उसका भी गुप्त से गुप्त साधना का मंतर आपको दे देती है जो कि आपको मिंटो सेकंडो में साधना सिद्ध हो जाता है उसके बाद में यह आपको बुढ़ा नहीं होने देती है अगर आपने इस समतकारी अपसरा का मंतर ही जाब कर लिया तो आपका जो करता है ऐसाग साधना करने के बाद में आप हीरे जैसे चमक स्रीड में आ जाता है अगर कोई भी इस लड़का हो लड़की हो इस्टरी हो पुरुस वनर ओपिनर डूर कि अपशो कुछे वो अगर इस चमतकारी अपश्रा की इसाधना करती है या लेगा है तो उसका जो उम्र है वो रुख जाता है बनावटी उम्र रुख जाएगा वो कभी भी बूढ़ा नहीं होगा लेकिन यह मसूचिएगा कि आपका मिर्टू नहीं होगा मिर्टू होगा लेकिन आपका जो उमर है वो रुख जाएगा आप जितने एज में यह साधना करोगे उतने के ही दिखोगे आप, ठीक है, उसके बाद में, यह आपको हर तरीके से मदद करती है, कोई मेरा भाई या बहन है, जो कि किसी के पास जाता है बात करने के लिए, तो सामने वाला उठकर चला जाता है, लोग आपको भेलू नहीं करते हैं, आपको इगनोर करते हैं, आपस आप इस चमतकारी अपसरा का मंत्र जाब करके देखो फिर देखो चमतकार क्या होता है आपके स्वर्व में आपके व्यक्तितों में आपकी वानी में इतना अकरसन आ जाएगा जो कोई भी लड़का लड़की इस्तरी पूरुस नर नारी बच्चा बुड़ा बुड़ी कर देख़ा ताल वसीबुटो जाएगा आपके पीछे पागल हो जाएगा आपने किसी को पैसा दिया है वो दे नहीं रहे तो बस इस चमतकारी अपसरा को बोल कर donde को तो बस आप इस चमतकारी अपसरा का सिर्फ मंत्र जाप करके देख लो, फिर देखो चमतकारी क्या होता है, आपका जौप नहीं लग रहा है, जौप लग जाएगा, आपका संतान नहीं हो रहा है, आपका बिवा नहीं हो रहा है, चुटके वजाते बिवा हो जाएगा, आपक तो यह अपसरा आपके जीवन में आपको आगे बढ़ाती है, कोई मेरा भाई या बहने, जो कि जौब का एकजाम दे दे के ठक चुका है, जो कि बीमारी से ग्रिसित है, बहुत ज़्यादा ग्रिसित है, ठीक नहीं हो पार है, डॉक्टर को दिखा दे का के ठक चुका है, जहा पर लोग बोलते हैं जाने को जा जाकर ठक चुका है, लकिन उसका बिमारी ठीक नहीं होता, बस इस चमतकारी अफसरा को बोल कर देखो, यह इसने आपको मंद्र जाप किया नहीं कि आपको बिमारी gider से खतम हो जाता है, यह आपको हर तरीके से मदद करते हैं, यह आपको आपके सबाग कोई आएगा और ना ही जाएगा इसमें लालासन लालवस्त्र और माला इसमें यूज नहीं होता है इसमें आपको क्या चाहिए मिठाई के पीस चाहिए पांच ठीक है उसके बाद में आपको शमेली का तेल और तिल का तिल का इसमें दीपक जलेगा दो मुखा दिपक जो होता है वो जलता है इसमें उसके बाद में आपको गुलाब का फूल का जो माला होता है वो चाहिए लोभान चाहिए थोड़ा सा इत्रिश्य डख लीजेगा और थोड़ा सा अगरवत्ती जला लीजेगा और इसमें हवन होता है आम के लकरी पर हवन सामगरी में हव होता है उसे मिलाकर तब आप इसका हवन कीजिएगा मंत्र के द्वारा जितना एक बार मंत्र पढ़ा एक बार हवन करना है उसके बाद में हवन करने के बाद में जो हवन कि चोट पर सिद्ध होगा ही होगा साधना सिद्ध कीजिए अपना और दूसरे का भला कीजिए बुरा किसी काई मत कीजिए गुरुपरती प्रेम गुरुपरती आस्ता गुरुपरती विश्वास बना कर रखे साधना एक लाक एक परसंट सिद्ध होगा ही होगा